अस्सलाम वालेकुम। डिटेल लेक्चर सीरीज़ में आज का हमारा टॉपिक है Cell Nucleus. Nucleus का जो वर्ड है इसका मतलब होता है inner part, centre part, inner portion. जैसे कि अगर हम एटम की बात करें तो उसका Nucleus एटम के सेंटर में होता है। सो, इसी तरीके से जो सेल का Nucleus है वो भी most of the time cell के सेंटर में होता है। कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं, जैसे प्लांट की अगर हम बात करें तो वहाँ पर वैक्यूल की प्रेजेंस की वजह से Nucleus थोड़ा सा साइड पर हो जाता है, but most of the time nucleus centre में ही आपको दिखाई देगा। और ये इतना इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेली है कि इसे Nucleus को सेल का कंट्रोल सेंटर भी माना जाता है, यानी कि ये सेल की सारी सेलुलर एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है, या सिंपली हम Nucleus को ब्रेन ऑफ सेल भी कह सकते हैं। सो, इसलिए भी इसका सेंटर में होना ज़रूरी है ताकि इसकी इंफॉर्मेशन या इसकी रीच पूरे सेल तक आसानी से पहुंच सके। तो ये सेंटर में होगा तो सारे सेल को आसानी से कंट्रोल कर सकेगा। क्लियर हो गया? ओके, जो Nucleus है वो membrane से इनक्लोज्ड होता है। या ज़ाहिर बात है जितनी भी ऑर्गेनेलीज हैं उनके इर्द गिर्द membrane होती है, बट Nucleus के इर्द गिर्द जो membrane होती है वो डबल membrane होती है। Phospholipid bilayer की दो मेम्ब्रेन्स आपको देखने को मिलेंगी। जैसे सेल के इर्द गिर्द जो membrane होती है वो सिंगल membrane है ना, जिसे सेल membrane कहा जाता है। सो सेल membrane टाइप की Nucleus के इर्द गिर्द दो मेम्ब्रेन्स आपको नजर आएंगी। अभी हम स्ट्रक्चरली डिटेल से देखेंगे। और ये जो ऑर्गेनेली है Nucleus, ये आपको यूकैरियोट्स के अंदर प्रोमिनेंट नज़र आएगा। प्रोकैरियोट्स के अंदर हम कह सकते हैं कि Nucleus एब्सेंट होता है। अब ऐसा नहीं है कि प्रोकैरियोट्स के अंदर DNA नहीं होता, DNA होता है, बट होता यह है कि प्रोकैरियोट्स के अंदर nuclear membrane नहीं होती, यानी डबल membrane जो है ना यूकैरियोट के अंदर, सो वो डबल membrane नहीं होती। प्रोकैरियोट का जो DNA है वो सेल के अंदर ओपन या फ्री पड़ा होता है, और जिस रीजन पर वो DNA मौजूद होता है उसे न्यूक्लियाइड रीजन कहा जाता है, इसलिए उसे Nucleus नहीं कहा जाता। सो Nucleus वर्ड को यूज़ करने के लिए ज़रूरी है कि DNA इनक्लोज्ड हो डबल membrane के अंदर, ठीक है। So hopefully that makes sense. Okay, अब हम स्ट्रक्चरली देखते हैं Nucleus को कि Nucleus कैसा होता है और हर एक स्ट्रक्चर की कंपोजिशन और उसके फंक्शंस को स्टडी करने की कोशिश करते हैं। ओके, सो ये मैंने Nucleus ड्रॉ कर रखा है, ठीक है। इसकी जो स्ट्रक्चर है अगर उसे हम देखें तो राउंड होती है मोस्ट ऑफ द टाइम, और ये आपको सेंटर के अंदर, सेल के सेंटर के अंदर ज़्यादातर देखने को मिलेगा। और ये बहुत बड़ा ऑर्गेनेली है, यानी अगर आप माइक्रोस्कोप को यूज़ करते हैं तो सेल के अंदर सबसे पहले आपको Nucleus ही नज़र आएगा, ये इतना बड़ा है बाकी ऑर्गेनेलीज की निस्बत। सेल का अगर दसवां हिस्सा हम कह, कहें तो दसवां हिस्सा Nucleus होता है। ओके, सो ये Nucleus है, तो अगर आप गौर करें तो इस Nucleus को मैंने डबल membrane में इनक्लोज किया हुआ है। सो ये डबल membrane है, फिर थोड़ा सा गैप है, फिर डबल membrane आपको नज़र आ रही है, फिर गैप है, फिर डबल membrane है। सो इस तरीके से डबल membrane से ये इनक्लोज्ड होता है। इस डबल membrane को अगर हम जूम इन करें तो ये वाली जो अंदर वाली साइड पर membrane है इसे इनर membrane कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अगर हम देखें तो ये डबल membrane अगर हम देखें तो ये अंदर वाली साइड पर जो membrane है उसे इनर membrane कहा जाता है, इनर nuclear membrane. ये बाहर वाली साइड पर जो membrane है जो साइटोप्लाज्म को फेस कर रही है उसे आउटर nuclear membrane कहा जाता है। सो इन दोनों को मिलाकर nuclear envelope कहा जाता है या nuclear membrane कहा जाता है, ठीक है। So double membrane bounded organelle है जिसके, जिसमें हमें nuclear envelope देखने को मिलेगा जो कि दो लेयर्स पर मुश्तमिल होगा, outer nuclear membrane, inner nuclear membrane. So ये दोनों nuclear membrane मिलाकर nuclear envelope कहलाएंगी। क्लियर हो गया? ओके, अगर हम इसे जूम इन करें, यानी ये जो nuclear envelope है इसे जूम इन करें तो इसमें दो लेयर्स हमें नजर आएंगी। एक लेयर ये आ गई, ठीक है, और दूसरी लेयर ये आ गई। ये भी phospholipid bilayer है, ये भी phospholipid bilayer है। सो इस तरीके से दो layer of membrane phospholipid bilayer makes the whole envelope of nucleus. Clear हो गया? अब यहाँ पर ये मैंने जॉइंट बनाया हुआ है, यहाँ पर जूम इन जो पोर्शन किया वहाँ पर तो ये जॉइंट नहीं है डेफिनेटली, बट इसे आप कंसिडर कर सकते हैं कि ये एंड पोर्शन है जहाँ से आगे एक गैप बना हुआ है, ठीक है। सो एंड पोर्शन इस तरीके से ज्वाइन हुआ होता है। सो ये nuclear membrane इस टाइप की होती है, ऐसे होगी, ठीक है। ये nuclear membrane यहाँ पर गैप होगा जिसे पोर कहा जाता है, न्यूक्लियर पोर अभी हम देखने वाले हैं। सो ये डबल membrane बाउंडेड organelle है। ओके, ये जो दो मेम्ब्रेन्स हैं इनके दरमियान की जो स्पेस है इसे पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहा जाता है। यानी ये वाली जो स्पेस आपको नज़र आ रही है ये क्या है, पेरी न्यूक्लियर स्पेस। यानी यहाँ पर अगर हम देखें तो ये वाली जो स्पेस है, ये वाला जो रीजन है, ये, ये पेरी न्यूक्लियर स्पेस, ये सारी जो स्पेस है इसे पेरी न्यूक्लियर स्पेस या ल्यूमेन भी कहा जाता है। क्लियर हो गया? nuclear membrane को हमने डिटेल से डिस्कस कर लिया। ओके, जैसे कि ये डबल nuclear membrane एंड होती है वहाँ पर एक होल सा आपको नज़र आ रहा है, खाली गैप सा नज़र आ रहा है। सो ये गैप क्या है, एक्चुअल में पोर है जिसे न्यूक्लियर पोर कहा जाता है। ये सुराख है जिसे न्यूक्लियर पोर कहा जाता है और ये इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके ज़रिए बहुत सारी चीज़ों की ट्रांसपोर्ट हो रही होती है in and out of the nucleus. यानी साइटोप्लाज्म से बहुत सारी चीज़ें nucleus के अंदर जाएंगी, nucleus से बहुत सारी चीज़ें साइटोप्लाज्म में जाएंगी by using this nuclear pore. Clear हो गया? ओके, सो nucleus के अंदर चले जाते हैं। Nucleus के जब हम अंदर जाते हैं तो इनर membrane के अंदर हमें कुछ प्रोटीन नज़र आती हैं, थ्रेड लाइक proteins नज़र आती हैं या लेयर ऑफ प्रोटीन नज़र आती है, ठीक है। ये ग्रीन कलर में मैंने ड्रा कर रखी है जो इनर लेयर के साथ अटैच होती है, ठीक है, ये ग्रीन कलर में। ओके, इस ग्रीन कलर की जो लेयर है इसे लैमिना कहा जाता है और ये लेयर मिलकर बनी होती है इंटरमीडिएट फिलामेंट, ठीक है, जो कि साइटोस्केलेटन का भी पार्ट है, और लेमेंस proteins, यानी लेमिना इसी इसलिए कहा जाता है कि इसमें लेमन्स proteins होते हैं, डिफरेंट टाइप की लेमन proteins हैं, plus intermediate filament make this structure जो कि इनर membrane के साथ अटैच होती है।
और इस स्ट्रक्चर का बेनिफिट क्या होता है, फंक्शन क्या होता है कि ये nucleus को मैकेनिकल सपोर्ट दे रही होती है। ये जो लेयर है ना प्रोटीन की, ये मैकेनिकल स्ट्रेंथ दे रही होती है ताकि nucleus की जो शेप है वो मेंटेन रहे, वो स्ट्रेस को बियर कर सके। और इसके साथ साथ ये DNA रेप्लिकेशन और जीन एक्सप्रेशन में भी इसके कुछ फंक्शंस होते हैं, क्योंकि ये जो लेमन proteins हैं ये जो अंदर chromatin है उसे पकड़े रखती हैं। उसकी तरफ थोड़ी देर में जाते हैं। ओके, ये लेमन्स proteins को हमने स्टडी कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर जो खाली रीजन है वो खाली स्पेस नहीं होती, वहाँ पर फ्लूइड मौजूद होता है। सो nucleus का जो nucleus के अंदर जो फ्लूइड है या जो एरिया है उसे nucleoplasm कहा जाता है। जैसे सेल के अंदर का जो रीजन है उसे साइटोप्लाज्म कहा जाता है। सो इसी तरीके से nucleus के अंदर का जो रीजन है जिसमें लिक्विड भी होता है उसे nucleoplasm कहा जाता है। और nucleoplasm के अंदर आपको डिफरेंट स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगी, वाटर होगा और उसके बाद बहुत सारी डिफरेंट स्ट्रक्चर्स होंगे जिसकी वजह से ये जेली लाइक एक मटेरियल होगा, जेली लाइक फ्लूइड होगा। क्लियर हो गया? ओके, सो nuclear membrane हमने कवर कर ली जो कि डबल membrane है, ठीक है। phospholipid bilayer की दो membrane से इनक्लोज्ड है। इन nuclear membrane के दरमियान बारी बारी थोड़ी थोड़ी देर बाद हमें पोर्स भी नज़र आते हैं, nuclear pores जिन्हें कहा जाता है, जहाँ से चीज़ों की ट्रांसपोर्ट होती है in and out of the nucleus. फिर हमने देखा कि न्यूक्लियर जो membrane है वो डबल membrane है। फिर हमने स्टडी किया कि यहाँ पर जो अंदर री, रीजन है जो कि फ्लूइड फील्ड है उसे nucleoplasm कहा जाता है। और इनर membrane के साथ एक लेयर है इंटरमीडिएट फिलामेंट और लेमन प्रोटीन की, जिसे लैमिना कहा जाता है, जिसके डिफरेंट फंक्शंस हमने डिस्कस कर लिए। क्लियर हो गया। अब ज़रा आउटर membrane की तरफ जाते हैं। सो, ये जो आउटर membrane यहाँ पर अगर आप देखें तो ये आउटर membrane कंटिन्यू हुई हुई है एक स्ट्रक्चर एक और organelle की तरफ जिसे endoplasmic reticulum कहा जाता है, जिसे हम आने वाली वीडियोस में डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पर एक क्लू ले लेते हैं कि ये जो आउटर membrane है nucleus की, ये कंटिन्यू हो चुकी है एक और organelle की तरफ जिसे endoplasmic reticulum कहा जाता है। और आप जानते हैं कि endoplasmic reticulum के ऊपर ये रेड रेड स्ट्रक्चर जो मैंने ड्रा कर रखी हैं ribosomes, ये भी मौजूद होते हैं। सो अगर endoplasmic reticulum reticulum के ऊपर ribosomes हों तो उस endoplasmic reticulum को हम रफ endoplasmic reticulum बोलते हैं, और जिस रीजन पर ribosomes नहीं होते उसे हम स्मूथ endoplasmic reticulum बोलते हैं, ठीक है। अब endoplasmic reticulum का यहाँ पर जुड़े रहना बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस के लिए। ये बहुत एक इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो endoplasmic reticulum है ये कंटिन्यू हुआ हुआ है nuclear membrane की आउटर membrane जो है, ठीक है, उसके साथ। उसकी वजह यह है और उसका बेनिफिट ये है कि यहाँ पर जब मैसेंजर आरएनए यहाँ से बाहर निकलता है nuclear pore से, तो आगे endoplasmic reticulum के ऊपर ribosomes मौजूद हैं। ribosomes क्या करते हैं, उससे proteins बनाते हैं। Let's say यहाँ पर मैसेंजर आरएनए इंटर हुआ, सॉरी यहाँ से मैसेंजर आरएनए बाहर गया, ठीक है, यहाँ पर तो इस ribosomes के साथ जाकर ट्रांसलेट हुआ और प्रोटीन बनी, ठीक है, और ये प्रोटीन यहाँ पर आ गई lumen of rough endoplasmic reticulum, और ये प्रोटीन इस तरीके से ट्रेवल करती गई आगे और मॉडिफाई होती गई और करते करते एक वेजिकल सा बन गया, ठीक है, जो endoplasmic reticulum का है। और ये वेजिकल जैसे ही सेपरेट होता है तो उसके अंदर ये प्रोटीन मौजूद है। अब इस प्रोटीन ने कहाँ पर जाना है, इसने मॉडिफिकेशन करनी है, गोल्जी बॉडी के पास जाना है, ये आगे डिपेंड करता है कि वो प्रोटीन किस नेचर की है और उसका फंक्शन क्या है। बट सिंपली हमने ये समझा कि यहाँ पर जैसे मैसेंजर आरएनए निकला बाहर, ribosome अटैच था endoplasmic reticulum के ऊपर, सो ribosome ने प्रोटीन की सिंथेसिस की और प्रोटीन में मॉडिफिकेशन होते हुए एक वेजिकल के अंदर कवर होकर वो प्रोटीन रिलीज हुई endoplasmic reticulum से। क्लियर हो गया? ओके, सो endoplasmic reticulum को भी हमने डिस्कस कर लिया और endoplasmic reticulum के ऊपर मौजूद ribosomes को भी हमने डिस्कस कर लिया। ओके, अब हम चलते हैं मज़ीद सेंटर की तरफ nucleus की। Nucleus के जब अंदर आते हैं तो डिफरेंट आपको मटेरियल्स देखने को मिलेंगे। एक आ गया nucleolus. Nucleolus क्या है? Nucleus के अंदर आपको एक डार्क सा एरिया नज़र आता है माइक्रोस्कोप के ज़रिए जब आप देखते हैं तो उस रीजन को nucleolus कहा जाता है। उसकी वजह यह है कि वहाँ पर राइबोसोमल आरएनए और प्रोटीन की स्ट्रक्चर्स बहुत सारी एक जगह पर मौजूद होती हैं, जिसकी वजह से वो डार्क कलर का आपको नज़र आता है। और इसी इसके इसके अलावा यहाँ पर nucleus के अंदर आपको chromatin यानी डीएनए मटेरियल जो है वो टेंगल्ड फॉर्म में, गुंजी के फॉर्म में पड़ा हुआ मिलता है। और क्योंकि जो यूकैरियोट्स होते हैं उनके अंदर क्रोमोसोम लीनियर होता है और प्रोकैरियोट के अंदर क्रोमोसोम सर्कुलर होता है, यानी एक ही क्रोमोसोम होता है। जबकि जो यूकैरियोट्स हैं, अगर ह्यूमंस की बात करें तो हमारी बॉडी के अंदर 46 क्रोमोसोम्स हैं, तो वो क्रोमोसोम डिफरेंट जगहों पर इस तरीके से पड़े होते हैं, ठीक है। और क्रोमोसोम या डीएनए जब इस तरीके से टेंगल्ड फॉर्म में पड़ा हो और उसमें ये जो ब्लैक कलर की आपको स्ट्रक्चर नज़र आ रही है ना, इन्हें हिस्टोन proteins कहा जाता है। ये ये कौन सी प्रोटीन आ गई? हिस्टोन। अब ये जो हिस्टोन प्रोटीन है इसका फंक्शन होता है डीएनए को कंबाइन रखना, जोड़े रखना, क्योंकि एक सेल के अंदर तकरीबन टू मीटर ऑफ डीएनए होता है। सो उस डीएनए को इस तरीके से अरेंज किया होता है हिस्टोन प्रोटीन ने ताकि वो nucleus के अंदर फिट हो जाए, ठीक है, और इसके साथ साथ वो nucleus के अंदर जीन एक्सप्रेशन भी कर सके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पर आपको जो स्ट्रक्चर नज़र आ रही है, डीएनए जो है वो इंटेंगल हुआ हुआ है और हिस्टोन प्रोटीन की मदद से, यानी हिस्टोन प्रोटीन होती है उसके ऊपर ये डीएनए लिपटा होता है। सो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये डीएनए मौजूद होता है। ओके, chromatin जिसे कहा जाता है। अब अगर आप देखें तो ये यहाँ पर जो chromatin है उसे मैंने बहुत घना करके ड्रा कर रखा है। इसका मतलब ये है कि ये जो chromatin है ये हाईली कंडेंस्ड है, जुड़ा हुआ है एक दूसरे के साथ, ठीक है। सो हाईली कंडेंस्ड जो chromatin होता है उसे हेटेरोक्रोमेटिन कहा जाता है, और जो लूज, लूजली अरेंज्ड chromatin होता है उसे यूक्रोमेटिन कहा जाता है। अब होता क्या है कि जो हेटेरोक्रोमेटिन है उसके अंदर जो डीएनए होता है वो टाइट होता है, कंपैक्ट होता है, जिसकी वजह से यहाँ पर कोई भी ट्रांसलेशन या मैसेंजर आरएनए का, अ, काम नहीं हो रहा होता, या हम कह सकते हैं कि जीन एक्सप्रेशन नहीं हो रहा होता, ठीक है। सो टाइट और कंपैक्ट डीएनए की वजह से हम कह सकते हैं नो जीन एक्सप्रेशन। क्लियर हो गया? ओके, हेटेरोक्रोमेटिन यानी वो वाला रीजन है जो हाईली या टाइटली कंपैक्ट डीएनए होता है और इसमें जीन एक्सप्रेशन नहीं होता क्योंकि ये हाईली कंपैक्ट होता है। सो जो एंजाइम्स होते हैं जैसे डीएनए पॉलीमरेज या आरएनए पॉलीमरेज, सो उनको स्पेस ही नहीं मिलती जाकर उस जीन को रीड कर सकें और उससे मैसेंजर आरएनए बना सकें। ओके, ये जो लूज पड़ा हुआ डीएनए का पार्ट है या chromatin का पार्ट है इसे यूक्रोमेटिन कहा जाता है। यू का मतलब ट्रू भी होता है, ठीक है, ट्रू chromatin यानी कि इसके अंदर जो डीएनए है वो लूज अरेंजमेंट में पड़ा होता है और लूज डीएनए का जो फ़ायदा होता है कि एंजाइम जाके उस डीएनए को रीड करके उसमें से जीन एक्सप्रेशन के प्रोसेसेस चला सकता है, यानी कि उसका मैसेंजर आरएनए बनाना है, ट्रांसफ़र आरएनए बनाना है, राइबोसोमल आरएनए बनाना है, तो वो, अ, जो एंजाइम है उसको रीड करके ये सारे आरएनएस बना सकता है। सो यूक्रोमेटिन के अंदर आपको जीन एक्सप्रेशन देखने को मिलता है। क्लियर हो गया? ओके, nucleoplasm में डिफरेंट स्ट्रक्चर्स मौजूद होती हैं जो या तो साइटोप्लाज्म से nucleus के अंदर इंटर हुई होती हैं या उन्होंने nucleus से साइटोप्लाज्म के अंदर जाना होता है। ऐसी स्ट्रक्चर जो साइटोप्लाज्म से nucleus के अंदर एंटर होती हैं थ्रू न्यूक्लियर पोर, उनमें कुछ एग्जांपल ले लेते हैं, जैसा कि एटीपीज आ गई जो कि एनर्जी में यूज़ होती हैं, जाहिर बात है। डीएनटीपीज यानी न्यूक्लियोटाइड जो कि अगर डीएनए की सिंथेसिस होनी है तो वहाँ पर यूज़ होती हैं। कुछ हार्मोन्स होते हैं, कुछ आयंस होते हैं, कुछ proteins के पार्ट्स होते हैं जिन्होंने सिंथेसाइज होना होता है। और इसी तरीके से कुछ ऐसी स्ट्रक्चर्स होती हैं जिन्होंने nucleus से बाहर जाना होता है, जैसे कि मैसेंजर आरएनए जो बाहर जाएगा ribosome के साथ अटैच होकर प्रोटीन की सिंथेसिस करेगा, ट्रांसफ़र आरएनए जो nucleus से बाहर जाएगा और अमाइनो एसिड को ब्रिंग करके लाएगा और प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करेगा। सो इस तरीके से कुछ स्ट्रक्चर्स nucleus से बाहर जा रही होती हैं थ्रू न्यूक्लियर पोर और कुछ स्ट्रक्चर्स nucleus के अंदर आ रही होती हैं और ये एक्टिविटी कंटिन्यूसली चल रही होती है और इसकी बेस पर बहुत सारी सेलुलर एक्टिविटीज़ कंट्रोल हो रही होती हैं। ओके, अब हम nucleolus की तरफ चलते हैं और nucleolus का फंक्शन स्टडी करने की कोशिश करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया nucleolus क्या है, nucleus के अंदर एक कंडेंस्ड डार्क रीजन है, ठीक है, जहां पर होता क्या है, ribosome की असेंबली होती है।
यानी ribosome जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एक किस्म की स्ट्रक्चर है या ऑर्गेनली भी समटाइम हम उसे कहते हैं, और उसका फंक्शन क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस करना। सो ribosome की सिंथेसिस कहाँ पर होती है इटसेल्फ, वो होती है nucleolus के अंदर। सो सिंथेसिस तो हम नहीं कह सकते, हम कह सकते हैं ribosome की असेंबली होती है। उसकी वजह यह है कि ribosome की जो proteins हैं वो साइटोप्लाज्म के अंदर बनती हैं और फिर nucleus के अंदर आती हैं। सो कंप्लीट मैकेनिज्म समझते हैं। Let's say यहाँ पर मैसेंजर आरएनए है ribosome synthesis का, ठीक है, यानी ribosome प्रोटीन को बनाने वाला मैसेंजर आरएनए की इंफॉर्मेशन यहाँ पर है। सो DNA से यहाँ से मैसेंजर आरएनए बनता है, ठीक है, और ये मैसेंजर आरएनए न्यूक्लियर पोर के ज़रिए साइटोप्लाज्म के अंदर चला जाता है। साइटोप्लाज्म में ribosome मौजूद होता है। Ribosome क्या करता है, उस मैसेंजर आरएनए को रीड करता है, ठीक है, उस मैसेंजर आरएनए को रीड करता है तो ribosome के जो छोटी छोटी proteins हैं वो बन जाती हैं, ठीक है। अब ये proteins इटसेल्फ किसी काम के नहीं हैं क्योंकि ribosome के अंदर प्रोटीन प्लस राइबोसोमल आरएनए होता है, तब वो जाकर ribosome फंक्शनल होता है। अब ये जो proteins बनी हैं ये दोबारा यहाँ से आती हैं और nucleus के अंदर एंट्री कर जाती हैं, ठीक है, न्यूक्लियर पोर के रास्ते nucleus के अंदर एंट्री कर जाती हैं। सो let's say ये प्रोटीन बन चुकी थी, ये यहाँ से एंटर हुई और यहाँ पर nucleus के अंदर एंटर हो चुकी है। ओके, अब यहाँ पर ही DNA क्या करता है, राइबोसोमल आरएनए की सिंथेसिस करता है और राइबोसोमल आरएनए, let's say ये राइबोसोमल आरएनए बना, ये राइबोसोमल आरएनए चला जाता है इनटू the nucleolus, ठीक है, nucleolus एक स्पेस में चला जाता है और यहाँ पर ही ribosome की जो proteins हैं वो भी आ चुकी हैं। सो ribosomes की proteins प्लस राइबोसोमल आरएनए मिलकर इनकी सिंथेसिस nucleolus करवाता है, यानी इन्हें आपस में जोड़ देता है। फॉर एग्जांपल ये आ गई राइबोसोमल प्रोटीन, ठीक है, और यहाँ पर था राइबोसोमल आरएनए जो कि इस ribosome के अंदर पैच हो चुका है और अब ये फंक्शनल ribosome है, इसने प्रोटीन सिंथेसिस करनी है। अब ये ribosome तैयार है और ये ribosome यहाँ न्यूक्लियर पोर के रास्ते से साइटोप्लाज्म में जाकर डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करेगा। डिफरेंट क्या, प्रोटीन सिंथेसिस का फंक्शन परफॉर्म करेगा। सो क्लियर हो गया। हमने यहाँ पर देखा कि nucleolus का जो फंक्शन है ribosome की असेंबली वो कैसे होता है। हमने देखा कि DNA से मैसेंजर आरएनए बनता है, वो मैसेंजर आरएनए जाके ribosome के साथ ट्रांसलेट ट्रांसक्राइब होके ribosome प्रोटीन बनाता है। ribosome proteins एंट्री करती हैं टू the nucleus, जहाँ पर राइबोसोमल आरएनए भी बनता है। सो वो प्रोटीन और राइबोसोमल आरएनए दोनों कंबाइन करने का काम किसका है, nucleolus का। उन दोनों को जोड़ के असेंबल करके ribosome बनाता है और ये ribosome दोबारा से साइटोप्लाज्म के अंदर एंट्री करता है और प्रोटीन सिंथेसिस का फंक्शन परफॉर्म करता है। क्लियर हो गया। ओके, तकरीबन यहाँ पर स्ट्रक्चर की हमने सारी चीज़ें स्टडी कर ली हैं। अब हम थोड़ा सा और देख लेते हैं कि जनरली हम डिस्कस करते हैं कि nucleus का जो है फंक्शन क्या होता है। Nucleus का फंक्शन जैसे कि मैंने आपको बताया ये कंट्रोल सेंटर है, तो इसका फंक्शन क्या होता है, सारी सेलुलर एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करना। कुछ की एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि सेल ने कब डिवाइड होना है, तो ये इंफॉर्मेशन कहाँ पर है, nucleus के अंदर मौजूद है, क्योंकि nucleus के अंदर DNA होता है। सो DNA में ये इंफॉर्मेशन मौजूद होती है। सो nucleus सिग्नल देता है जब सेल ने डिवाइड होना होता है।
इसी तरीके से जो सेल की ग्रोथ है उसमें प्रोटीन की सिंथेसिस हो रही होती है। सो प्रोटीन सिंथेसिस, ग्रोथ, ये सारी इंस्ट्रक्शंस कहाँ से आती हैं? Nucleus से आती हैं। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि Nucleus के अंदर DNA होता है, जिसे हेरिडिटी मटेरियल मटेरियल कहा जाता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ को सस्टेन करने के लिए। सो हेरिडिटरी मटेरियल कहाँ पर मौजूद है? Nucleus के अंदर मौजूद है, जो सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है Nucleus का। ओके, DNA को जब हम देखते हैं, मैंने आपको बताया DNA nucleus के अंदर chromatin के फॉर्म में मौजूद होता है। और chromatin क्या है? DNA plus histone protein. यहाँ पर मैंने प्रोटीन ड्रा कर रखी है, ऑक्टामेयर होती है, यानी आठ मालिक्यूल्स होते हैं प्रोटीन के और एक जगह जुड़े होते हैं और उनके ऊपर इस तरीके से DNA रैप हुआ होता है, ठीक है। दो टर्न लेता है आठ प्रोटीन के हिस्टोन के जो मालिक्यूल है उनके ऊपर DNA दो बार टर्न लेता है और फिर आगे बढ़कर दूसरी हिस्टोन प्रोटीन के ऊपर दो बार टर्न लेता है। सो इस तरीके से आप समझ लें कि प्रोटीन रैप कर रही होती है DNA को ताकि DNA टेंगल्ड फॉर्म में पड़ा रहे। और ये प्रोटीन आ गई हिस्टोन प्रोटीन और ये DNA आ गया। So histone protein plus DNA is also called nucleosome. ये एमसीक्यूज में समटाइम आ सकता है। ओके, ये तो आ गया chromatin की बात। जब सेल डिवीजन हो, हो रही होती है तो chromatin जो है वो कंडेंस होता है और बना देता है क्रोमोसोम, ठीक है। यहाँ पर ये मिसपेल हो गया, condensed condense to form chromosome. अब क्रोमोसोम क्या है? यानी जब सेल ने डिवाइड होना है तो ज़ाहिर बात है जो DNA है उसने रेप्लिकेट होना है, तो वो DNA इतना कंपैक्ट हो जाता है कि वो एक गुंजी की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं जिसे क्रोमोसोम कहा जाता है। सो ये वाली क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर आपको सिर्फ सेल डिवीजन के दौरान ही नज़र आएगी, अदरवाइज सेल के अंदर जो क्रोमोसोम है वो chromatin की फॉर्म में पड़ा होता है। उसकी वजह ये होती है ताकि जीन एक्सप्रेशन चलता रहे, क्योंकि क्रोमोसोम के केस में जीन एक्सप्रेशन तो नहीं हो सकता। DNA इतना टाइटली अरेंज हुआ होता है कि उसमें जीन एक्सप्रेशन की गुंजाइश ही नहीं होती। सो, काफ़ी डिटेल लेक्चर मैंने आपको कवर करके बताया है। क्विकली रिव्यू कर लेते हैं आज हमने क्या स्टडी किया। Cell nucleus. मैंने आपको बताया Nucleus का जो वर्ड है इसका मतलब होता है इनर पार्ट, और मोस्टली आपको ये सेंटर में ही नजर आएगा। और ये इतना इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेली है कि इसे कंट्रोल सेंटर ऑफ सेल और ब्रेन ऑफ सेल भी कहा जाता है। और मैंने आपको बताया कि Nucleus जो है वो डबल membrane के अंदर बाउंड हुआ होता है। ये डबल membrane है जो कि phospholipid bilayer से मिलकर बनी होती है। membrane के जो अंदर वाली membrane है उसे इनर membrane कहा जाता है, ऊपर वाली membrane को आउटर membrane कहा जाता है। और इन दोनों membrane को मिलाकर nuclear envelope कहा जाता है, यानी न्यूक्लियर कवर कहा जाता है। और इन मेम्ब्रेन्स को अगर हम देखते हैं तो बारी बारी इनके दरमियान एक गैप होता है जिसे न्यूक्लियर पोर कहा जाता है, और membrane के दरमियान की रीजन को पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहा जाता है। न्यूक्लियर पोर से बहुत सारी चीज़ों की ट्रांसपोर्ट हो रही होती है in and out of the nucleus, जैसे कि मैसेंजर आरएनए, ट्रांसफर आरएनए, ये Nucleus से बाहर जा रहा होता है। इसी तरीके से small proteins, ATP, DNTPs, some hormones, ions nucleus के अंदर आ रहे होते हैं। और Nucleus के अंदर अगर हम देखें तो लेमिन प्रोटीन लेमिना रीजन होता है जो कि प्रोटीन और इंटरमीडिएट फिलामेंट से मिलकर बना होता है, जो कि मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा होता है। और अंदर आपको chromatin मिलेगा जो कि हिस्टोन प्लस DNA का कम्बिनेशन होता है। Chromatin फिर दो टाइप के होते हैं, हेट्रोक्रोमेटिन एंड यूक्रोमेटिन। हेट्रोक्रोमेटिन ऐसा chromatin होता है जो हाईली कंपैक्ट होता है और उसमें कोई जीन एक्सप्रेशन नहीं हो सकता, और यूक्रोमेटिन लूजली कंपैक्ट होता है और उससे जीन एक्सप्रेशन यानी जीन एक्सप्रेस होकर different messenger RNA, transfer RNA बन रहे होते हैं। और nucleolus एक रीजन होता है न्यूक्लियोसोम के अंदर जिसका फंक्शन होता है ribosome की असेंबली करना, और उसे हमने स्टडी किया कि मैसेंजर आरएनए निकल कर राइबोसोमल proteins बनाता है, राइबोसोमल प्रोटीन एंटर करती हैं इनटू the nucleus, और ये राइबोसोमल आरएनए के साथ मिलकर ribosome की असेंबली होती है nucleolus के अंदर, और वो ribosome फिर nucleus से बाहर साइटोप्लाज्म में निकल जाता है। सो होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।